नमस्कार दोस्तों टेक विश्वे के एक फ्रेश अपिसोड में आप सभी का स्वागत है तो चलिए आज अपने पास आ गया है आइफोन एक सार जो अभी बिक बिलियंड डेज के सेल में मैंने खरीदा है तो आज इसके बार में बात करते हैं देखते क्या क्या आता है आइफ करते हैं फटा-फट और देखते हैं किस तरीके से यह अविलेबल होता है आइफोन 12 लोंच होने के बाद में आइफोन 11 पर बहुत अच्छा ओफर मिला है लेकिन मुझे लगता है सबसे बड़ा ओफर अगर इंडिया ने चेयर अप किया होगा तो वह है आइफोन एक सार का पहले से ही एक बेटर कंटेंडर रहा है आइफोन की तरब से अगर आप आपल की बात करें इंडिया का जो आपल इंडिया में जो सेल होते आपल के फोन उसमें सबसे ज्यादा अगर किसी का कॉंट्रिबुशन रहा होगा तो वह आपल का आइफोन एक सार है तो यह बने आपको यह मिल जाएगा अगर आप 128 GB लेते हो तो यह मैंने 128 GB का वेरेंट लेया है तो चलिए देखते इसके पीछे आप जैसे की देख पा रहे हो यहांपे सार भल्लियु अगर आप देख पा रहे हो उसक्रीट उपर तो चलिए आप इसको आप देख पा रहे हो यह 128 GB का भेरेंट ही यह भी इनने बोला है तो सार भल्यू अगर आ यहां पर आप नीचे देख पा रहे हो तो चलिए इसका जल्दी से फन अन्बक्सिंग करते हैं और उसके बाद देखते हैं बॉक्स में क्या-क्या आता है आप देख पा रहे हो यह उपर का पील मैंने निकाल दिया था इसकी वज़े से थोड़ा सॉफ्ट कट आउट हो गया हो उसको हम बाजू में रख देते हैं पटाफट देखते हैं और क्या-क्या आता है इसमें बॉक्स में नए आइफोन के साथ में तो आपको पता चल गया हो इन कैलिफोर्नी इसके साथ में कुछ पेपर पैंप्लेट मिलेंगे अंदर उसे के साथ में आपल के दो वंडर्फुल स्टिकर्स मिलेंगे जिसको आप इस्तिमाल कर सकते हैं आपके बच्योपर कार के ऊपर लगाने के लिए यह फोन आता है आप देख पार हैं किस तजरी क प्रोवाइड किया है इन्होंने देख सकते हैं मिडियम साइज का है चार्जिंग ब्रिक प्रोवाइड है उसे के साथ में इसमें आपको हेड़फोन भी देखने को मिलेंगे इसमें हेड़फोन जे मिलेंगे वह लाइटनिंग केबल वाला हेडफोन ही मिलेगा और उसे के आप में आइफोन का configuration देख लेते है आइफोन XR का आइफोन XR देखता रहे है आप जिस तरीके से नीचे आपको दोनों साइड पर इसे ग्रिल्स मिलेंगे लेकिन इसमें का एक स्पीकर ग्रिल्ड है और एक जगा पर आपको माइक देखने को मिलेगा नीचे यह आपको साइलेंट कर सकते हो और यहां पर आता है पावर स्लीप वेक बटन आता है पीछे के साट वैप कामेरा देख पा रहे हो कामेरा है उसके नीचे एक Quad LED का फ्लैश आता है उसके बाद में आपको यहां पर देखने को मिलेगा एक छोटा सा सेकंडर माई के यहां पर प् आपको पीछे की साट में हमेशा ब्लैक कलर ही आएगा सामने की साट पर जो पीछे का साइड है वहां पर आपको कलर अलग देखने को मिलेगे ग्लास सेंडविच है पीछे भी ग्लास है आगे भी ग्लास है और पीच में आप देख पार है वही आलुमिनियम का फ्रेम है तो अगर हम बात करें तो iPhone XR मुझे लगता है अभी भी वर्क इट है अगर हम देखेंगे ये साल भी अगर आप खरीते हो तो आपको कम से नम अगले 2-3 सल जे लिए तो इसमें आपको सॉफ्ट्वर सपोर्टर अगर आरम से देखने को मेलेगा तो जरूर अगर आपका बजट 30, 30,000 से लेके 35,000 के बीच में आपका बजट है तो प्लीज आइफोन XR में आपको रेकरमेंड करूंगा तो दरूर चेक आउट कीजिए ये फोन उसे के साथ में एक छोटा सा कंपरिजन मुझे इसका आइफोन XC के साथ में भी करना है तो वो भी मैं आपके लिए जरूर ले सो प्लीज डू सब्सक्राइब तो चलिया मैं आपको मिलता हूँ एक फ्रेश अपिसोट के हटो मरू तब तक यू गाइज टेक क्यार बाबाई तो देट सल फर दिस वीडियो गाइज थैंक यू फो वाचिंग प्लीज लाइक किजिए शेयर किजिए सब्सक्राइब किजिए मेरे टेक विश्यू यू यू चानल को आपका हरेक लाइक हरेक शेयर और सब्सक्राइब मुझे बहुत मोटिवेट करेगा नय नय ऐसे वीड देलिवाइब